जय हिंद, एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 ASSISTANT OPERATOR या फिर HEAD OPERATOR की अगर आप तैयारी करते हैं तो आप सभी प्यारे भाई बहन ये तो जानते ही हैं कि इसमें जीके के क्वेश्चंस आने वाले हैं। गाइस, हमारी ये जीके की क्लास नंबर 11 है। इसके पहले हमने 10 तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा करके हर एक क्लास को अच्छे से देख सकते हैं। गाइस, आज से आपकी यूपी जीके की सीरीज भी स्टार्ट हो चुकी है और आज से यानी कि गाइस आज हो चुका है आपका 26 अप्रैल। 26 अप्रैल से आपके यूपी जीके भी शुरू हो चुकी है और ये सीरीज जो है ये हमारी लगातार चलती रहेगी, ठीक है, जिसमें हम 40-45 क्वेश्चन को कंप्लीट करते रहेंगे। मेरे भाई, आपकी साइंस की क्लास भी होती है 8 बजे, जीके की क्लास आपकी होती है 7:30 बजे, इसके पहले आपकी हिंदी कंप्लीट हो जाती है 7 बजे। गाइज, आपकी जितनी कोशिश मतलब आपके लिए कर सकते हैं, हर संभव हमारी कोशिश जारी रहेगी, क्योंकि इस बार आप सभी को सिलेक्शन दिलवाना है, आपके लिए एक सीट जो गाइस वो आपके नाम करना है, ठीक है। तो गाइस, हम आपके लिए जितनी कोशिश कर सकते हैं, हर संभव हमारी कोशिश रहेगी कि आप सभी का इस बार सिलेक्शन हो जाए। और वैसे भी उम्मीद नहीं बल्कि आप पूरा विश्वास है कि अगर आप पूरी जान के साथ लगे रहेंगे, पूरी दिन रात एक करके पढ़ाई करेंगे, तो निश्चित है कि आप सभी को वर्दी ज़रूर मिल जाएगी। मेरे भाई, ज़िंदगी में जो चाहिए वह मिलेगा, बस किस्मत से ज़्यादा खुद पर विश्वास होना चाहिए, है ना। ज़िंदगी में आपको जो चाहिए वो मिलेगा, लेकिन आपको किस्मत से ज़्यादा अपनी मेहनत पर विश्वास होना चाहिए। मेरे भाई, अगर आप अपनी मेहनत पर विश्वास रखते हैं ना, ये विश्वास नामक शब्द अगर आपके अंदर है ना, तो मैं ये गाइस आपसे प्रॉमिस कर सकता हूँ कि दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है कि जो आपका सिलेक्शन होने से रोक सके, ठीक है। तो चलिए आज की इस बेहतरीन क्लास की शुरुआत करते हैं और आप सभी से मैं निवेदन करता हूं कि इस क्लास को जितना हो सके उतना अपने मित्र तक शेयर कर दो एक बार सभी प्यारे भाई बहन। और बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे भाई, क्वेश्चन देखो। क्वेश्चन है आपके सामने कि इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है। इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है। इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो, इतिहास के आरंभिक काल को क्या कहा जाता है, पूरा पाषाण काल कहा जाएगा। यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एसएससी ऑनलाइन मैट्रिक स्तरीय परीक्षा में आपका क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे भाई कि भीमबेटका गुफा जो है यह किस राज्य में है। इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे, भीमबेटका गुफा जो है ये किस राज्य में है। मेरे भाई समझने की कोशिश करना, इंपॉर्टेंट बहुत है आपका ये क्वेश्चन। देखो, भीमबेटका गुफा, भीमबेटका गुफा किस राज्य में है मेरे प्यारे भाई, ये है मध्य प्रदेश के भोपाल में। कहाँ है? तो ये है मध्य प्रदेश के भोपाल में। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं कि मध्य प्रदेश के भोपाल में है भीमबेटका गुफा, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि किस काल या युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे? इसका आंसर आप सभी बताएंगे, किस काल या युग में पत्थर के औजार जो हैं ये सबसे पहले पाए गए थे। फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो लगभग सभी प्यारे भाई बहन का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है मेरे भाई बहन, पूरा पाषाण काल में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी, पूरा पाषाण काल में, ठीक है। पूरा पाषाण काल में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे। यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थीं? इसका आंसर आप सभी बताएंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां जो थीं ये कैसी थीं, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है आपका ये भी मित्र, फटाफट आंसर देंगे। देखो गाइस, सिंधु घाटी सभ्यता की जो गाइस गलियां थीं वो कैसी थीं? चौड़ी और सीधी थी। कैसी थी? चौड़ी और सीधी, ठीक है। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन ए, चौड़ी और सीधी, ठीक है। ये हैं सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां। मेरे भाई अगर आपसे पूछा जाता है कि वहाँ की सड़कें कैसी थी, तो सड़कें मेरे भाई जो है वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। जैसे कि गाइस कहा जाए तो जो यहाँ की सड़कें थी सिंधु घाटी सभ्यता की, ये कहा जाए तो ये पूर्व से लेकर के पश्चिम, ठीक है, पूर्व से लेकर के पश्चिम और उत्तर से लेकर के दक्षिण की ओर एक दूसरे को समकोण पर काटती थी यहाँ की सड़कें। और जो गलियाँ थी ये कैसी थी? तो ये चौड़ी और सीधी थी, ठीक है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे भाई, क्वेश्चन क्या कह रहा है समझना यहाँ पर, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका, वो हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन ए बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किस देश का अलिखित संविधान है, मतलब किस देश का लिखित संविधान नहीं है। मेरे भाई इसका आंसर आप सभी बताएंगे। और जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वह एक बार पहले क्लास को दिल से लाइक कर दें। सभी मित्र एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक कर देंगे, उसके बाद ही आगे क्लास को देखें। अगर मैं आपके लिए ताकत लगाता हूँ, आपके लिए पूरी चीज़ लगाता हूँ, आपके गाइस सपने को पूरा करने के लिए हम जितनी ताकत लगा सकते हैं पूरी ताकत लगा रहे हैं, तो आप सबकी जिम्मेदारी है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। तो जो भी मित्र अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं पहले क्लास को लाइक कर देंगे, फिर हम आगे क्लास में बढ़ेंगे। सभी मित्र पहले क्लास को लाइक कर दो, फिर आगे बढ़ा जाएगा। पहले लाइक कर दो फिर आगे बढ़ेंगे। सभी मित्र लाइक कर दो पहले। लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाएगा मेरे भाई। अगर लाइक करने में आपका कुछ जाता तो मैं खुद नहीं कहता कि आप क्लास को लाइक कर दो।
देखो गाइस जो यूके है या फिर गाइस आप कहो ब्रिटेन, ठीक है, यूके या फिर कहा जाए ब्रिटेन, यहाँ का गाइस जो संविधान है ये अलिखित संविधान है, ठीक है। जबकि यूएसए, पाकिस्तान और भारत का जो संविधान है ये एक प्रकार का लिखित संविधान है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है। लेकिन जो यूके है या ब्रिटेन है यहाँ का अलिखित संविधान है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? एसएससी संयुक्त स्तरीय परीक्षा में आपका पूछा गया है गाइस, 2013 में यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इंपॉर्टेंट है आपका, ये भी फटाफट आंसर दे देंगे। और इस क्लास को एक बार अपने मित्र तक शेयर कर दो सभी प्यारे भाई बहन, क्लास को शेयर करके क्लास में लाइव की संख्या 50 प्लस पहुंचा दो। सभी मित्र एक बार क्लास को लाइक कर दें और क्लास को शेयर कर दें। सभी प्यारे भाई बहन क्लास को शेयर कर देंगे एक बार। भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? मेरे भाई कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाई गई। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका, वो हो जाएगा कैबिनेट मिशन। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका option number D, cabinet mission आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक अंग था किसका? फटाफट आंसर देंगे। देखो जो भारतीय उपमहाद्वीप है ये किसका अंग था? ए आई जो है गाइस ये गोंडवाना लैंड का अंग था। किसका अंग था? तो ये गोंडवाना लैंड का था। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन डी बता रहे हैं कि गोंडवाना लैंड का बिल्कुल करेक्ट बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपका पूछा गया है एसएससी सेक्शन आप परीक्षा 2006 में, आपका ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत ही, ठीक है। समझ लेना मेरे भाई, जो भी क्वेश्चन आपको टफ लगे आप उसका स्क्रीनशॉट तुरंत ले लेना, ठीक है। मेरे भाई ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और थोड़ा सा समझो, मिलान करना है कि कौन सा बांध किस नदी पर है, इसका आंसर आप सभी को बताना है। इसके लिए आप समय भी ले लीजिए और इम्पोर्टेंट है, फटाफट आंसर दीजिए। कौन सा बांध किस नदी पर है? अब देखो मेरे भाई हीराकुंड बांध जो है ये कहाँ है? ये महानदी पर है, ठीक है। जो पोंग डैम या फिर जो पोंग बांध है ये किस नदी पर है? तो ये है भाई ब्यास नदी पर, ठीक है, ये भी मिल गया। फिर देखो जो टिहरी डैम है या फिर जो टिहरी बांध है ये किस नदी पर है? तो ये है भागीरथी नदी पर, ये भी मिल गया। जो थीन डैम या थीन बांध जो है ये किस नदी पर है? तो ये है रावी नदी पर। यानी ए पर होना चाहिए फोर, बी पर होना चाहिए थ्री, ए पर होना चाहिए फोर, बी पर होना चाहिए थ्री, तो ऑप्शन ए एंड सी में मिल गया। फिर देखो, फिर है गाइस सी पर होना चाहिए टू, सी पर क्या होना चाहिए टू, तो मतलब यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका गाइस, आप इसे समझने की कोशिश करना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे भाई, क्वेश्चन समझना। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह या मुख्य पतन है? इसका आंसर आप सभी बताएंगे। बगल में चिड़िया ज़्यादा बोल रही है मेरे भाई, ठीक है, तो थोड़ा गाइज अगर आपको शोर लग रहा होगा तो समझ लेना, ठीक है, मैनेज कर लेना उतना, अब थोड़ा शांत हो गई है। तो देखो गाइस, भारत के पूर्वी तट का एक मुख्य बंदरगाह पतन जो है ये है, मतलब मुख्य बंदरगाह पूर्वी तट का कौन सा है? तो याद रखना मेरे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विशाखापत्तनम। तो जो भी प्यारे मित्र प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं कि विशाखापट्टनम, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह जो है ये कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे। और जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वो एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक कर देंगे, कहने की ज़रूरत ना पड़े। मेरे भाई अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो आप सबकी जिम्मेदारी है कि आप कम से कम क्लास को लाइक कर दो। पहले मित्र क्लास को लाइक कर देंगे। देखते हैं गाइस कि क्लास में देखने वालों की संख्या होती है बट क्लास को लाइक नहीं करते हो। मेरे भाई अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, आपके लिए जी जान लगाता हूँ, देखो गाइस इसमें हमारा कुछ भी फ़ायदा नहीं है, केवल हमारा एक ही टारगेट है जो आप सभी का सिलेक्शन करवाना है। तो आप सभी मित्र अपने इस टारगेट को गाइस हमारा उद्देश्य मानकर आप कृपया क्लास को लाइक करो। आपके एक लाइक से मुझे बड़े मोटिवेशन के काम मिलते हैं गाइस, बड़े मोटिवेशन का गाइस उत्साह मिलता है मेरे को। और इसके अलावा आप सभी जानते हैं कि मैं केवल आपके लाइक और सब्सक्राइब से ही गाइस खुश हो सकता हूं, ठीक है, और आपके आंसर से मैं खुश हो सकता हूं कि आप किस प्रकार आंसर देते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहन अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी मित्र पहले क्लास को दिल की गहराई से लाइक कर दो, उसके बाद क्लास में आगे बढ़ा जाएगा। पहले लाइक कर दो। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो लाइक कर दिए हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन जो लाइक नहीं किए हैं, जिनको पसंद नहीं आ रहा है, वो लाइक ना करें, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्यारे भाई बहन लाइक ज़रूर कर दो। देखो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ पर स्थित है आपसे ये पूछा गया है। मेरे भाई याद रखना, ये जो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है ना, इसको नहावा सेवा बंदरगाह भी कहते हैं, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह को नहावा सेवा बंदरगाह भी कहा जाता है। और ये है कहाँ, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना मेरे भाई, यह है कहाँ पर, मुंबई में है, ठीक है। तो यहाँ पर परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी मुंबई में। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं मुंबई में, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला आपके सामने कि राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जो है ये कहाँ स्थित है? इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान। मेरे भाई अगर आपसे ये पूछा जाता है कि राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान, अगर ये अस्पत नहीं लगा होता है ना, अगर वन ही लगा होता है मेरे भाई तो समझ लेना, अगर वन अनुसंधान कहा जाता तब आप कहते हैं देहरादून, बट मेरे भाई यहाँ पर वनस्पति अनुसंधान कहा गया है तो याद रखना राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो ये है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। तो मेरे प्यारे भाई बहन जो भी बता रहे हैं यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे मित्र, अगला क्या कह रहा है कि भारत का उपग्रह प्रमोचन केंद्र कहाँ स्थित है? भारत का उपग्रह प्रमोचन केंद्र जो है, उपग्रह का जो प्रमोचन है, ये केंद्र जो है ये कहाँ स्थित है, आपसे ये पूछा गया है। सभी मित्र इसका आंसर देंगे फटाफट, राइट आंसर क्या हो जाएगा। याद रखना मेरे भाई, भारत का उपग्रह प्रमोचन केंद्र जो है ये कहाँ पर है, तो ये है आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में। तो जो भी मित्र, जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो जो भी मित्र, जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं कि श्रीहरिकोटा, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। मेरे भाई पूरी जान के साथ लगे रहना, पूरी ताकत लगा देना इस बार एक सीट को लेने के लिए। और कुछ बच्चों के ऐसे भी होंगे, मैं आपको बता दूं कि कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे कि जिनका ये लास्ट चांस होगा, और कुछ ऐसे मित्र होंगे जिनका ये फर्स्ट प्रेफरेंस होगा। तो देखो गाइस, अगर आपका ये फर्स्ट चांस है या फिर अगर कहा जाए तो आपका ये सुनहरा मौका पहला है, तो आप इसे जाने बिल्कुल भी ना दीजिए, ताकि आप कहने लायक ये हो जाएं कि मैंने पहली बार में ही फॉर्म भरा किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में और पहली बार में ही मैंने क्वालिफाई कर दिया, बार बार मुझे दर दर ठोकरें नहीं खानी पड़ी, ठीक है, ये कहने लायक हो जाओगे। अगर आपका अंतिम प्रेफरेंस है तो आपके लिए गाइस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पूरी जान लगाना होगा, पूरी ताकत लगानी होगी। वैसे तो गाइस उम्मीद नहीं बल्कि पूरा विश्वास है, अगर आप पूरी जान के साथ लगे रहेंगे, पूरी ताकत लगाकर पढ़ाई करते रहेंगे ना, तो निश्चित है कि सिलेक्शन तो आपका गाइस आपके मुट्ठी में है, सिलेक्शन आपके करीब है। लेकिन मेरे प्यारे मित्र, पढ़ाई तो आपको करना ही पड़ेगा। आपको बता दूं गाइस कि कुछ बच्चे कह रहे थे कि क्या इसमें करंट अफेयर्स नहीं आएंगे। मेरे भाई ऐसा तो मैंने कभी नहीं कहा कि करंट अफेयर नहीं आएंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि करंट अफेयर अगर आएंगे तो मैं करंट अफेयर कब करवाऊंगा। बिल्कुल गाइस मैं आपको बता दूं, कुछ बच्चे पहले ही पूछ रहे हैं तो मैं बता दूं कि जो गाइस आपका करंट है ना, करंट से गाइस अगर कहा जाए तो बहुत क्वेश्चन आ जाएंगे आपके, तो चार या पाँच क्वेश्चन आ सकते हैं, बहुत आ जाएंगे तो चार से पाँच से अधिक क्वेश्चन करंट अफेयर के नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर को लेकर के आप चिंता बिल्कुल भी ना कीजिए मेरे भाई, ठीक है। करंट अफेयर हम आपका कवर करवा देंगे, बिल्कुल आप चिंता ना कीजिए। गाइस जब आपका एग्जाम बचेगा लगभग गाइस मतलब डेट आ जाएगी एग्जाम की कि एग्जाम आपका कब से है, तो मैं करंट अफेयर शुरू कर दूंगा, आप करंट अफेयर को लेकर चिंता बिल्कुल भी ना कीजिए, ठीक है।
और गाइस रीजनिंग आपकी हो ही रही है, मैथ आपका हो ही रहा है। ओके, अब आइए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति जो है यह कौन सी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, सभी मित्र फटाफट आंसर दे देंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी जनजाति है? फटाफट आंसर दीजिए, गलती कोई भी नहीं करेगा मेरे भाई। याद रखना मित्र, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? वो है गोंड जनजाति। सही आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी गोंड जनजाति, जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि झूलती हुई मीनारों वाली मस्जिद जो है वो भारत के किस शहर में है? मेरे भाई मैं आपको बता दूं कि झूलती हुई मीनार, झूलती मीनार ये जो है गाइज ये उपनाम है। किस मस्जिद का उपनाम है? याद रखना, किस मस्जिद का उपनाम है? तो ये सीदी बशीर मस्जिद का उपनाम है। लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, सीदी बशीर मस्जिद, सीदी बशीर मस्जिद जो कि गाइस अहमदाबाद में है। सीदी बशीर मस्जिद कहाँ पर है? अहमदाबाद में है और इसे यह कहा जाता है झूलती मीनार। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका? अहमदाबाद। तो जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि डांडिया लोक नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर आप सभी मित्र बताएंगे। डांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? सभी मित्र इसका आंसर देंगे फटाफट, राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो भी मित्र चैनल पर पहली बार आए हैं वह तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेंगे, इसमें कुछ भी कंजूसी नहीं करने का मेरे भाई। ठीक है, देखो डांडिया लोक नृत्य जो है किस राज्य में है? ये आपका हो जाएगा गुजरात में। तो जो भी मित्र, जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन सी गुजरात में बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे भाई कि धार्मिक त्योहार दुर्गा पूजा जो है ये किस राज्य में उत्साह के साथ मनाया जाता है? देखो गाइस जो दुर्गा पूजा ये अपने यहाँ भी मनाया जाता है, यूपी में भी मनाया जाता है, लेकिन उतना उत्साह से नहीं जितना कि कहाँ पर, पश्चिम बंगाल में, जितना कि पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। ठीक है, और काली पूजा भी यहीं पर प्रसिद्ध है। ओके मेरे भाई याद रखना, काली पूजा और जो त्यौहार है गाइस, धार्मिक त्यौहार है दुर्गा पूजा, ये दोनों के दोनों गाइस जो हैं ये पश्चिम बंगाल में ही प्रसिद्ध हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि मुंशी प्रेमचंद्र निम्नलिखित में से किन पुस्तकों के साथ संबंधित हैं? यहाँ पर आपको सेवा सदन, गबन, रंगभूमि और गार्डनर, ये चार पुस्तकें दी गई हैं। अब आपको ये बताना है कि इसमें किन पुस्तकों के साथ मुंशी प्रेमचंद्र जी का संबंध है या फिर किन पुस्तकों को मुंशी प्रेमचंद्र जी ने लिखा है।
मेरे भाई आप सभी जानते हैं, लगभग सभी मित्र जानते होंगे। देखो जो हिंदी की क्लास होती है आप सभी जानते हैं, जो हिंदी की क्लास होती है सात बजे होती है, इसमें इससे भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके करवाए जाती हैं, ठीक है। मुंशी प्रेमचंद किन पुस्तकों के साथ संबंधित है? सेवा सदन भी मुंशी प्रेमचंद्र का ही है, गबन भी और रंगभूमि भी दे दो तीनों के आए इससे मुंशी प्रेमचंद्र के हैं। तो मतलब केवल एक दो और तीन जो है ये मुंशी प्रेमचंद्र जी का है। बट मेरे भाई जो गार्डनर नामक पुस्तक यहाँ पर है, यहाँ पर देखो जो गार्डनर नामक पुस्तक है ये किसकी, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना मेरे मित्र ये किसकी है, तो ये है रविंद्रनाथ टैगोर की। तो जो भी प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र यहाँ पर बता रहे हैं रविंद्रनाथ टैगोर की है गार्डनर, और सेवा सदन गबन और रंगभूमि जो है ये मुंशी प्रेमचंद्र जी से संबंधित है। ऑप्शन डी जो भी मित्र बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिखी। आपको नीचे चार पुस्तक नजर आ रही होगी। पहली पुस्तक है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ, फिर दूसरी है एन आर एन ऑटोबायोग्राफी, तीसरी है ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री और चौथी पुस्तक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। अब आपको ये बताना है कि इसमें कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा नहीं लिखी गई। अब आप सभी मित्र ये तो जानते हैं कि my experiment with truth, my experiment with truth जो है ये जवाहरलाल नेहरू ने नहीं बल्कि महात्मा गांधी जी ने लिखा, ठीक है। किसने लिखा? महात्मा गांधी जी ने। और आपको बता दें कि जो माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ जो गाइस बुक है ये महात्मा गांधी के आत्मकथा पर आधारित है, ठीक है। किस पर आधारित है, कौन सी विधा है, तो ये आत्मकथा है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे भाई हमने यहाँ पर जीके के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया। अभी आपकी आठ बजे साइंस की क्लास होगी, ठीक है। आप सभी मित्र साइंस की क्लास में आएंगे। जीके आपकी गाइस जो टॉपिक वाइज है सुबह साढ़े आठ बजे होती है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि गाइस जो यूपी जीके है इसकी भी सीरीज़ आपकी स्टार्ट हो चुकी है और यूपी जीके भी आपको डेली मिलती रहेगी। रीजनिंग आपकी दस बजे होती है। मैथ की क्लास जो है मेरे भाई ये आपको शाम छः बजे मिलती है। हिंदी की क्लास जो है ये शाम सात बजे मिलती है। जीके टेस्ट की जो क्लास है ये शाम साढ़े सात बजे और जो गाइस साइंस टेस्ट है ये आपको रात आठ बजे मिलता है। सारी क्लासेस की पीडीएफ जो है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। जो गाइस अपने यूट्यूब चैनल का नेम है वही टेलीग्राम चैनल का भी नेम है, ठीक है। और गाइस अगर आपको इसके अलावा कोई भी इंपॉर्टेंट क्लास मिलती है तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे। मेरे भाई सब्सक्राइब करने से आपको ही बेनिफिट मिलेगा। जैसे ही कोई क्लासेस अपलोड होंगी यूपी पुलिस के बारे में, ASSISTANT OPERATOR, HEAD OPERATOR या फिर रेडियो ऑपरेटर के बारे में अगर कोई भी अपडेट आती है तो उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको टाइम टू टाइम मिल जाया करेगी, ठीक है। तो जो भी मित्र अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए मैं क्लास को लाइक कर देंगे और जो चैनल पर पहली बार आए मैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेंगे ताकि गाइज आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिला करे, ठीक है। तो आज की इस बेहतरीन क्लास में जिंदा ही आइए अब हम मिलते हैं आपको साइंस की क्लास में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।